YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
देश को हैंडबॉल के स्टार खिलाड़ी देने वाले ऊना में सरकार और विभाग की ओर से इस खेल की अनदेखी की जा रही है। ऊना में ना ही हैंडबॉल का मैदान है और ना ही कोई कोच। चार साल पहले हैंडबॉल कोर्ट का शिलान्यास हुआ तो खिलाड़ियों में अच्छा मैदान मिलने की उम्मीद जगी थी, लेकिन पैसों की कमी के कारण इस मैदान का काम अधर में ही लटका हुआ है। इसके साथ ही खेल विभाग ऊना में पिछले कई सालों से हैंडबॉल का कोच भी तैनात नहीं हो पाया है। सरकार और विभाग की ओर से हैंडबॉल की बेरुखी को लेकर खिलाड़ियों में खासी निराशा है। मनाली में रोहतांग की ओर बर्फ का दीदार करने गए सैलानी एक हादसे का शिकार हो गए। सैलानियों से भरी कार राह निलाला के समीप खाई में लुढ़क गई, जिससे दो सैलानियों की मौके पर मौत हो गई, जबकि तीन लोग गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। सड़क दुर्घटना के बारे में पुलिस को सूचना दी गई, जिसके बाद पुलिस और एंबुलेंस मौके पर पहुँची और घायलों को अस्पताल पहुँचाया गया। अस्पताल में डॉक्टरों ने दो सैलानियों को मृत घोषित किया। मनाली पुलिस के डीएसपी शेर सिंह ने बताया कि पुलिस दुर्घटना के कारणों की जाँच कर रही है। अभी तक सैलानियों की पहचान नहीं हो पाई है। बताया जा रहा है कि सैलानी नोएडा और गाजियाबाद के रहने वाले हैं। तो आपको बता दें, कुल्लू और मनाली जहाँ पर अच्छे से लोग जाते हैं ताकि वहाँ पर प्रकृति का दीदार कर पाएं, लेकिन इस बार प्रकृति का दीदार करना उन्हें काफी भारी पड़ गया। वो इसलिए क्योंकि वो प्रकृति का दीदार करने गए थे, लेकिन वहाँ पर उनका एक्सीडेंट हो जाता है, जिसके चलते वहाँ पर लोगों की मौत हो जाती है। हालाँकि डॉक्टरों ने दो सैलानियों को मृत घोषित किया है। मनाली पुलिस के डीएसपी शेर सिंह ने बताया कि पुलिस दुर्घटना के कारणों की जाँच भी कर रही है और अभी तक सैलानियों की पहचान नहीं हो पाई है, जिस कारण बड़ा संशय बना हुआ है। लेकिन ये बताया जा रहा है कि जो सैलानी है वो गाजियाबाद और नोएडा के रहने वाले हैं। चलिए बात करते हैं सलूनी की, जहाँ पर खुले आम स्वच्छ भारत अभियान की धज्जियाँ उड़ाई जा रही है। इलाके के बढ़ो बाजार में बने चौराहे पर दुकानों का कचरा इस कदर फैला है कि वहाँ चौराहे पर बस के इंतजार में खड़े होने वाले लोग बहुत परेशान रहते हैं। साथ ही बढ़ो बाजार के स्थानीय दुकानदारों का कहना है कि हम खुले में कचरा डालने के लिए मजबूर हैं, प्रशासन हमारे लिए कचरा डालने की कोई व्यवस्था नहीं कर रहा है। साथ ही कहा कि हम प्रशासन से कूड़ेदान के लिए बहुत बार गुहार भी लगा चुके हैं, लेकिन प्रशासन इस पर चुप्पी साधे हुए है।